सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास एंड्रॉयड मोबाइल है, उस एंड्रॉयड मोबाइल के अंदर आपको आपने सिम डाल रखा है और आपको यहाँ पर दिखाता है no service. जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है no service. सिम डालने के बाद भी no service अगर आपको शो कर रहा है तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पर मैं तीन से चार सोल्यूशन बताऊंगा, उनको अप्लाई करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए जान लेते हैं इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए हमें क्या करना होगा। सबसे पहला काम आपको डायलर पैड में आना है और यहाँ पर लिखना है star hash star hash four six three six hash star hash और फिर से स्टार पर क्लिक कर देना है। ये पहले ये कोड आप अच्छे से देख लीजिएगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और यहाँ पर फिर से स्टार जैसे ही दबाएंगे कुछ इस तरह से इन्फॉर्मेशन निकल कर आएगी। यहाँ पर हमें फ़ोन से रिलेटेड प्रॉब्लम है, वाईफाई से रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं है, तो यहाँ पर फ़ोन इन्फॉर्मेशन पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही फ़ोन इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करेंगे आपको स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा मोबाइल रेडियो पावर। ये मोबाइल रेडियो पावर आपका अनेबल होगा या बंद होगा। अगर आपका ये अनेबल है तो इसको बंद करिएगा, बंद करने के बाद फिर से ऑन कर दीजिएगा, तो आपके नेटवर्क्स यहाँ पर जो है आ जाएंगे और no service भी चला जाएगा जो लिखा हुआ है। यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से ही करना होगा गाइज। मोबाइल रेडियो पावर को अनेबल करके डिसेबल कर दीजिएगा, डिसेबल करके फिर से अनेबल कर दीजिएगा। ये काम आपको करना है। देन यहाँ पर नीचे आएंगे और यहाँ पर आपको अपडेट और रिफ्रेश देखने को मिल रहे हैं, तो रिफ्रेश पर आप तीन से चार बार टैप कर दीजिएगा, आपकी प्रॉब्लम हंड्रेड एंड वन परसेंट यहाँ से सॉल्व हो जाएगी। अगर ये करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो उसके बाद क्या सॉल्यूशन है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। उसके बाद आपको डायरेक्टली सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पर मोबाइल नेटवर्क देखने को मिल रहा है, मोबाइल नेटवर्क पर क्लिक कर लेना है। देन यहाँ पर प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप देखने को मिल रहा है आपको, प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप पर क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा two G, three G, four G और फाइव जी। फोर जी का मतलब प्रेफर एल टी ई। यहाँ पर आपको अगर आपका आ, सेव हो रखा है टू जी पर या थ्री जी पर, तो आपको यहाँ पर प्रेफर एल टी ई पर सिलेक्ट कर लेना है, या फिर आपको आप, आपका मोबाइल अगर फाइव जी है तो आपको फाइव जी पर टैप कर देना है। यहाँ से इस सेटिंग को आपको ज़रूर से कर लेना होगा। जैसे ही ये सेटिंग करेंगे no service आपका चला जाएगा। देन उसके बाद अगर फिर भी आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है तो मोबाइल की सेटिंग में फिर से आना होगा और यहाँ पर कनेक्टिंग एंड शेयरिंग देखने को मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। कनेक्टिंग एंड शेयरिंग पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर स्क्रॉल करिएगा, नीचे reset wifi, mobile network and Bluetooth देखने को मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है।
वाईफाई, मोबाइल डाटा, ब्लूटूथ यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है और नीचे रीसेट सेटिंग, तो रीसेट सेटिंग पर आपको क्लिक करना है और ओके कर देना है। इससे होगा क्या, अगर आपकी जो गलती से आपने कोई सेटिंग वगैरह आपसे गलती से छिड़ गई है तो वो जैसा आपका मोबाइल पहले जैसा होता है same as it is setting आपके मोबाइल की फिर से हो जाएगी। अगर सेटिंग में प्रॉब्लम आ चुकी है तो वाईफाई की हो या मोबाइल डाटा की या ब्लूटूथ की, कुछ भी हो तो no service की वहाँ से प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। देन ये करने के बाद आपको जो है अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है या फिर बंद करके फिर से ऑन कर लेना है। जैसे आपका मोबाइल ऑन होगा आप देखेंगे प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। सो गाइस बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the bye, take care, love you all.